आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड, प्रश्न है, मेंडल ने एक शुद्ध फूल वाले मटर के पौधे का जब सफ़ेद फूल वाले पौधे से क्रॉस करवाया तो पहली पीढ़ी में कैसे पौधे मिले? पहला है सभी बैंगनी फूल वाले पौधे, दूसरा है सभी सफ़ेद फूल वाले पौधे, तीसरा है पचास प्रतिशत बैंगनी एवं पचास प्रतिशत सफ़ेद फूल वाले पौधे तथा चौथा है पिचहत्तर प्रतिशत बैंगनी एवं पच्चीस प्रतिशत सफ़ेद फूल वाले पौधे। तो यह मेंडल का कौन सा नियम था? यह जो मेंडल था उसके जो युग्मकों की शुद्धता थी, जो युग्मकों के शुद्धता का नियम था, ठीक है, युग्मकों की शुद्धता का नियम था। उसमें क्या होता है कि प्रत्येक जीन के जो जीन कारक रहते हैं वह जब युग्मकों का निर्माण होता है तब क्या हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं। कि जब युग्मनज का निर्माण होता है तो फिर क्या आ जाते हैं, साथ आके अपना अस्तित्व दिखाते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या दे रखा है हमें कि दोनों जो पौधे रहते हैं उनके बीच संकरण करवाते हैं। तो क्या था कि मेंडल का जो नियम था उसमें क्या होता, जो प्रभाविता का जो नियम रहता है उसमें प्रथम पीढ़ी में जो एफ वन पीढ़ी रहती है उसमें क्या होता है कि उसमें जब स्वनिषेचन होता है एफ वन पीढ़ी में प्राप्त हो जाते हैं पौधे, ठीक है। उसके बाद उसका क्या होता है, स्वनिषेचन होता है, स्वनिषेचन भी बोल सकते हैं तथा स्वपरागण भी बोल सकते हैं, ठीक है। परंतु हमें यहाँ क्या पूछा गया है कि पहली पीढ़ी का ही पूछा गया है। तो जो पहली पीढ़ी होती है उसमें क्या होता है, जो पहली पीढ़ी होती है उसमें हमें प्राप्त होते हैं फिनोटाइप। क्या प्राप्त होते हैं, फिनोटाइप प्राप्त होते हैं। यानी कि जो तीन पौधे प्राप्त हुए हमें वह कैसे प्राप्त होते हैं, तीन पौधे हमें प्राप्त होंगे बैंगनी तथा हमें एक पौधा प्राप्त होगा सफेद, ठीक है। एक पौधा कौन सा प्राप्त हुआ, सफेद, यानी कि पिचहत्तर प्रतिशत बैंगनी एवं पच्चीस प्रतिशत सफेद। क्या प्राप्त हुए, पचहत्तर प्रतिशत बैंगनी और हमें पच्चीस प्रतिशत प्राप्त हुए सफेद, ठीक है। कैसे प्राप्त हुए, क्योंकि हमने उनमें क्या किया, संकरण करवाया, ठीक है। क्या किया, पहले शुद्ध बैंगनी फूल वाले और इधर लिख दिया शुद्ध सफेद, ठीक है। फिर उनमें क्या करवाया हमने, संकरण करवाया, जिससे हमें क्या प्राप्त हुए, हमें प्राप्त हुए पिचहत्तर प्रतिशत बैंगनी, ठीक है, और पच्चीस प्रतिशत सफेद फूल वाले पौधे जो थे वह प्राप्त हुए, ठीक है। बाकी के जो ऑप्शन है वह यहाँ पर गलत सिद्ध होते हैं, क्योंकि सभी बैंगनी फूल नहीं थे, सभी सफेद फूल नहीं थे, पचास प्रतिशत बैंगनी और पचास प्रतिशत सफेद फूल भी नहीं थे, वह क्या थे, पिचहत्तर प्रतिशत बैंगनी एवं पच्चीस प्रतिशत सफेद फूल वाले। धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।